नमस्कार दोस्तों, mausam vibhag की अभी अभी की सबसे बड़ी और भयंकर खबर उत्तर प्रदेश मौसम को लेकर आ रही है। जी हां दोस्तों, बता दें देश के कई राज्यों में ताबड़तोड़ मूसलाधार बारिश हो रही है, लेकिन दोस्तों उत्तर प्रदेश अभी भी सूखा है, बस हल्के फुल्के छींटे ही पड़े हैं। भयंकर बारिश उत्तर प्रदेश में अभी नहीं हुई है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री भी चिंतित हो गए हैं और कहा है कि हमें हर परिस्थिति के लिए तैयार रहना होगा। उत्तर प्रदेश में अब तक बहुत कम मानसूनी बारिश के कारण फसलों के प्रभावित होने की आशंका के बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बृहस्पतिवार को कहा है कि मौजूदा हालात को देखते हुए हमें हर परिस्थिति के लिए तैयार रहना होगा। राज्य सरकार के प्रवक्ता ने यहां बताया कि मुख्यमंत्री ने प्रदेश में मानसून की स्थिति की समीक्षा करते हुए कहा है कि प्रदेश में इस वर्ष 13 जुलाई तक मात्र छिहत्तर पॉइंट छह एम एम वर्षा रिकॉर्ड की गई है, जो सामान्य स्तर यानी कि 200 एम एम बारिश से लगभग बासठ परसेंट कम है। प्रदेश के उन्नीस जिले ऐसे हैं जहां अब तक सामान्य से 40 से 60 प्रतिशत तक की वर्षा दर्ज की गई है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि कमजोर मानसून के मद्देनजर किसानों और फसलों की स्थिति को देखते हुए सभी परिस्थितियों के लिए तैयार रहना होगा। उन्होंने कहा है कि हर स्थिति के लिए कार्य योजना तैयार कर ली जाए और कृषि, सिंचाई, राहत तथा राजस्व जैसे संबंधित विभाग अलर्ट मोड पर रहें। उन्होंने कृषि विज्ञान केंद्रों, कृषि विश्वविद्यालयों एवं कृषि वैज्ञानिकों के माध्यम से किसानों से सतत संवाद बनाए रखने को कहा है ताकि उन्हें सही जानकारी मिल सके। साथियों बता दें कि इस साल mausam vibhag के द्वारा उत्तर प्रदेश के लिए जो मौसम भारी बारिश की भविष्यवाणी की गई थी वो भी दोस्तों असफल नजर होती आ रही है। mausam vibhag की अभी अभी आई ताज़ा जानकारी के अनुसार पूरे उत्तर प्रदेश में 20 जुलाई से जमकर बारिश होने वाली है, जिससे किसान भाइयों के चेहरे खिल उठेंगे। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि आने वाला हफ्ता चुनौतीपूर्ण हो सकता है, ऐसे में यह सुनिश्चित करें कि कहीं भी पेयजल का अभाव ना हो। उन्होंने बांदा, चंदौली, हमीरपुर, देवरिया, जालौन जिलों के साथ ही बलिया, बस्ती, गोरखपुर, महाराजगंज, संत कबीर नगर और श्रावस्ती जैसे जिलों पर विशेष ध्यान देने को कहा है। आदित्यनाथ ने कहा है कि कम बारिश की वजह से खरीफ फसलों की बुआई भी प्रभावित हुई है। उन्होंने कहा है कि इस बार मानसून में विलंब हो रहा है, मगर यह संतोष की बात है कि ताज़ा स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश में सभी प्रमुख नदियों, नहरों और जलाशयों में पर्याप्त पानी मौजूद है। साथियों, मौसम से जुड़ी प्रत्येक जानकारी हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल को अभी ही सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मौसम की जानकारी सभी लोगों तक बिल्कुल सटीक तरीके से पहुँच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।